दिल्ली के रामलीला मैदान पर विराट धर्म सभा बुलाई है दिल्ली के रामलीला मैदान पर विराट धर्म सभा का मंच सजकर तयार है करीब 3-5 लोगों के आज रामलीला मैदान में पहुँचने का दावा किया जा रहा है दिल्ली न्सियार से 10,000 बसे, राजगाट, जंडेवालान, लालकिला, जवाहरलाल देहरू स्ट्रेडियम, इंडिया गेट पर खड़ी होंगी जहां से लोग पैदल ही रामलीला मैदान के ओर कूच करेंगे धर्म सबा सुबह 11 बजे से शाम 4 बजे तक चलेगी और इस सबा कायोजन करने के पीछे मकसद है राम मंदिर का निर्माण, 3-4 लाख लोगों के पहुचने का दावा किया जा रहा है विएचपी की तरफ से ये हुंकार भरी जा रही है, रामलीला मैदान में आप तस्वीर देख रहे हैं मंच सच कर तयार है और यहीं पर शाम 4 बजे तक आज तमाम साधू संत और विएचपी से जुड़े हुए लोग हिंदू धर्म संगटन से जुड़े हुए लोग पहुचेंगे, आज मांग इस बात को लेकर होगी कि राम मंदिर का निर्मान हो, राजगाट चौराहे पर भी स्क्रीन लगाए गए ताकि अलग अलग जगहों पर जो लोग मौजूद रहेंगे, वो देख सके कि इस धर्म सभावे क्या बाते हो रही है, कैसी तस्वीर है लेकिन अलग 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 जगहों से बस के जरिये राम लीला मैदान तक लोग पहुचेंगे और पैदल ही चलकर लोग राम लीला मैदान तक पहुचेंगे कि क्नोंट प्लेस के आसपास की कुछ जगहों को सुरक्षित किया गया है बहाँ पर सुरक्षव विवस्था भी बढ़ा दी गई है ताकि किसी तरीके से कोई उपद्रब करने की अगर कोशिश करता है तो उन्हें रोका जा सके दिल्ली के राम लीला मैदान में विएच पी की विराध धर्म सभा को लेकर तस्वीर आपको राम लीला मैदान की दिखा रहे हैं जहां पर सिक्यूरिटी के किस तरह के इंतिजामात हैं इसी तरह के गेट हैं गेट से एंट्री के वक्त आपको सबसे पहले सुरक्षा की पहली तस्वीर दिखेगी जबकि अगर दूसरी तस्वीर के अगर भीतर आप एंट्री करते हैं तो मेटल डिटेक्टर गेट जो हैं वो लगाए गए हैं बकाएदा चेकिंग के बाद ही आप राम लीला मैदान में एंट्री कर सकते हैं और अगर भीतर की तस्वीर अब देखेंगे तो कुर्सियां जो है युजकों का दावा है कि करीब पचास हजार कुर्सियां जो है वो लगा दी गई हैं और लोग भाग जो हैं उनके लिए रास्ता सुभा से ही यहां खुला रहेगा ताकि भीड जो है वो बाहर एक साथ ब भीतर की बात करें तो वो भी और मैदान के बाहर भी इस तरह की स्क्रीन जो है वो लगाई गई हैं 16 पार्किंग की जगा बनाई गई हैं और साती सात करीब 10 हजार जो बसे हैं दिली एंसी आर और आसपास से वो यहां पर लोगों को लेकर आएंगी वीच्पी से जोड़े लोग हैं वीडियो जनली चेतन के साथ सूरज अरोडा न्यूस नेश्य दिली और दिली में और ज्यादा जानकारी के लिए रविकांत हमारे साथ मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं रविकांत एक बड़ अगर तस्वीर दिखा सकते हैं तो आप तस्वीर दिखाईए और क्या लोग जुटने लग गए हैं दिखे विद्या दिल्नी का रामलीला मैदान जो है अतिहासिक बदलाओं का गवाह रहा है कभी सरकार के खिलाब तो कभी भरश्टाचार के खिलाब यहां से आंदोलन हुए हैं तस्वीरें सीधे दिखाएं आपको राम लिला मैदान की इस वक्त जो राम भक्त है वो धीरे धीरे राम लिला मैदान में पहुँचना शुरू हो गए है बीएचपी का टारगेट है कि यहाँ पर 3-4,00,00 पहुँचे और जो सरकार के उपर एक दबाव होता है जन्च सहलाब का वो यहाँ पर दिखाने का प्रयास किया जा रहा है अभी यहाँ पर जो जानकारी मिली है उसके मताबिक संध परिवार के बड़े पदाधिकारी इस कारिक्रम में हिस्सा लेने वाले है भी एच्पी के तमाम पदाधिकारी यहाँ पर मौझूद रहेंगे और 11 बजे से लेकर 4 बजे तक यह पूरा कारिक्रम यहाँ पर होने वाला है अगर मंच की बात करूँ तो मंच पर जो स्लोगन दिया गया है कि आयोध्या में स्री राम जन्म भूमी पर हब्य मंदिर निर्मान के लिए कानूम बनाओ यानि सरकार पर सीधे तोर पर दबाव बनाने की रणीती है क्योंकि संसत का जो सत्र है वो 11 दिसंबर से प्रारंब हो रहा है और VHP, संत, समाज और RSS की रणीती यही है क्योंकि उनका यह कहना है कि सुप्रीम कोट ने कहा है कि राम मंदिर जो है वो उनकी प्रात्मिक्ता में नहीं है लेकिन जो आम जनता है, जो राम भक्त है, उनके लिए राम मंदिर का जो विज़ा है वो आस्था का है और इस पर प्रात्मिक्ता होनी चाहिए इसके सरकार कोई रास्ता निकाले, इसने यहाँ पर विराज धर्म सभा का आयोजन किया गरा पस्मिरें आपको दिखाएं कि यहाँ पर जो लोग हैं, राम भक्त हैं वो धीरे धीरे राम मंदिर के अंदर आ रहे हैं और इस मंदिर की, सौरी, इस मैदान की अगर कैपसिटी की बात करें तो 2-5 लाक लोग यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर जो टार्गेट लिया गया है वो 3-4 लाट का है और बाहर अगर बात करें राम लिला मैदान के, तो वहाँ पर भारी संक्या में जो लोग कहां से पहुँच रहे हैं? जो राम भक्त हैं, ये कौन कौन से इलाके से पहुँच रहे हैं? तोड़ा सूचनाव के और जान देगे देखे वीएचपी ने जो जानकारी दी है उसके मुताबिक ये जो लोग यहाँ पर रामरिला मैदान में आ रहे हैं वो उत्तरपदेश से हैं, हर्याना से हैं, राजस्थान से हैं और आसपास जो दिल्ली NCR के जितने भी कारे करता हैं, वीएचपी के जो रामभक्त है, उनसे इन लोगों ने कांटेक्ट किया है और साणे ग्यारबजे के आसपास जब मंच पर कारे करम प्रारम भोगा, तो बताये ये गया है कि संग परिवार की तरब से भाईयजी जोसी यहाँ पर मौजूद रहेंगे और संग परिवार का पूरा समर्थन है, इसके अलवा वीएचपी और जो अन्य हिंदू संगठन है, उनका भी पूरा समर्थन है अब देखना ये है कि ये जो रैली बुलाई गई है विराट धर्म सभा, उसमें संत समाज क्या आवाहन करता है और इस तरीके का समाज करता है, आज धर्म सभा कायोजन दिल्ली में किया जा रहा है, तीन से चाड़ लाख लोग पहुँचेंगे, ये दावा वीएचपी की तरफ से किया जा रहा है हमेरे साथ इस पर बात करने के लिए मौलाना साजिद रशिदी सहाब है, धर्म गरू है, बहुत बहुत स्वागत है तीन से ही मैं सबाल करता हूं कि क्या इस तरह की धर्म सबहाओं से सरकार पर दवा पड़ रहा है कि बहुत सुंदर एक द्रश्य है भगवा का इसमें कोई दो राय नहीं है और इससे हम सब अभीबूत होते हैं क्योंकि जगबी उर्जा का ये प्रतीक है लेकिन इससे होने वाला आपके चैनल के माध्यम से ये बात में बहुत बार कह चुकी हूं यह सिर्फ हिंदों को दुबारा से बर्गलाने का एक तरीका है बाकी हासिल कुछ भी नहीं होना क्योंकि हिंदों के अस्तित्व की रक्षा के लिए जो कारे करने थे सरकार को वो किये नहीं इसलिए आज अ यह मानना है कि इस देश में लोकतांत्रिक देश में किसी भी सामाजिक संगठन धार्मिक संगठन इवर राजनेतिक संगठन को भी अपनी बात कहने का अधिकार है अपनी बात को रखने का अधिकार है और अपनी बात को रखने का अधिकार जो है वो अपने इस सवेधानिक तरीके से है इस देश difah भी कुछ समय पहले किसानों ने बहुत-бड़ आंदूलन किया जंद अन्दरमंतर पे उस से पब्र मजदूरों ने अंदूलन किया तो इस देश में अगर विश्विंदू परिशेद जैसे समाजिक संगठन अगर राम मंदर के निर्माण के लिए को अंदोलन करेंगे कब तक इस तरह की धर्म सभाय होंगी चुनाव से ठीक पहले ऐसा माहल बन जाता है लेकिन चुनाव के बाद 5 साल तक आप लोग भी शानत रहते हैं इस देश में इतना बड़ा देश है जहां चुनाव हर 2 साल बाद कहीं न कहीं किसी न किसी राज्य में चुनाव होते हैं और रही बात येस केस राम जहन मुवी का मुद्धा नैले और धर्म विशे में जुड़ा हुआ है। अची दिल के नेता कि ये आंदोलन दरसल चुनाव को देखते हुए होता है। पहले राजिसान में क्या हुआ? इस तरी की रही है क्या पहली बार हो रही है? इस समा हुआ ती करोड़ों की खटे हुए उसमे कोई आप नहीं करें है। आपका नमबर आएगा अच्छे से कहना कोई बात नहीं। देखे इन्होंने इजतमा का सवाल उठाया। मैं दो-तिन हिंदूों के आपको खुद उसका रिमार्क्ष दिगा सकता हूँ। उन्होंने ये कहा और महा के शाशन पर शाशन ने भी कहा। वो जो तीनलाक आदमी इजतमा में इखटे हुए, कोई किसी तरह की अपरी गटना वहां से साबित नहीं हो पाई। महा तो सिर्फ नमाज सिखाई जाती है, वोजू सिखाई जाती है, कैसे आपको नमाज अदा करनी है, क्या पढ़ना है। महा कुछ ऐसा होता है, इन्हें महाँ दौआ की जाती है देश के लिए। सवाल यह है, जो राजनीतिक संव्टन है। यार मेरी पूरी बात है, बड़ी दिक्कत की बात है, आप भी टोकते हैं, बीच में बैठने वाले मैं यह कहता हूँ, मैं इस पर सवाल उठा रहा हूँ, कि इस तरह की जब भीड़ इकटी होती है, तो उसको रोकना शाषन पर शाषन दोनों के लिए मुश्किल हो जाता है तो इस तरह की सभाई नहीं होनी चाहिए क्योंकि इस तरह की सभाई में कुछ भी हो सकता है, इसलिए सरकार सिस्टम को इस तरह की सभाई को होने ही नहीं देना चाहिए देखिए सभा जो है जैसे कहा गिया है कि ये सनविधानिक गानूनी अधिकार है लेकिन परिनाम को देखके और जो समसिया है और जो मुद्दा है उसका बहवारिक समधान होगा ये जो है वो देखने वाली बात है लेकिन जहां तक सभा है उस पे जो है मैं सभालने उठा सकता हूँ कि ये सनविधानिक है ये गए सनविधानिक है लेकिन बहवारिकता को आप देखे सनविधान को देखे संसत को देखे तो उस हिसाब से जैसे कि जैसे कि अस समधानिक सभा है ना इस तरह की सभा होनी नहीं लेकिन यह एक में परिनाम को जेके जो है जो मुद्दा है राम मंदिर अव बाबरी मस्जिद का वो मुद्दे को लेकर अगर आप बहवारिक्ता को देखें तो इसका जो है समाधान जो है इन सभाओं से बिल्कुल भी जो होता नदर नहीं आ रहा है लेकि जो राम बक्तों को सहलाव आप देख रही है यह जो राम बक्तों को सहलाव है वो इस बात को कह रहा है कि अब जो है हमारी हमने बहुत दीरत रख लिया 500 साल तक इंतजार किया हमने 27 साल कानुई लड़ाई लड़ी तो देखे अपनी अपनी दलीले हैं अपनी अपनी तर्क हैं लेकिन सवाल ये है कि इस तरह की सभाओं से क्या मंदिर का निर्मान हो जाएगा एचेस रावच साहब मंदिर का निर्मान हो जाएगा क्या और फिर 5 साल से इस तरह की सभाओं हमें क्यों नहीं देखने को मिल र मैं बार-बार ये कहता रहा हूं कि बिल लेकर कि आओ पिछले चार साल से अब परसद ने तो ये मुद्धा अभी उठाया है पिछले दो तीन मेने से लेकिन मैंने लगातार इस मुद्ध को उठाया है हाँ प्रैसर बनाना ये हमारा काम है हम चातें राम मंदर बने भगवान राम का ये देश है, हमारी आस्था का सवाल है, सौ करोड हिंदू के आस्था का सवाल है, अगर राम का मंदर नहीं बनेगा तो हम कहां जाएंगे, यह एक परेटन देश है, यहां पर दुनिया आएगी, रामार को दुनिया जानती है, रामार को दुनिया सीखती है, अगर वो मुसलमान रहनुमा हैं या जो दरमगुरूं से बात करके इसका निवारण अवश्च होना चाहिए अगर ये निवारण नहीं होता है तो देश के अंदर धुर्बिकर्ण होता रहेगा और ये बिवात पैदा होता रहेगा चीक है लेकिन अब तो पार्टी के भीतर से ही पार् लाई गई है लेकिन तीन से चार्ड लाख लोग इसमें पहुंच रहेए ऐसा दावा किया जा रहा है हलाकि लोग अभी पहुंचने शुरू हो गए लेकिन सवाल ये उट रहा है कि आखिर जब खुद योगी आदितेनात ये कह चुके है कि सुप्रिम कोट में ये मामला है अगर हमारे प्रदेश में हमारे सरकार के पास ये मामला होता है तो मंदिर का निर्मान हो चुका होता ब्रमन्यम स्वामी धंकी देते हैं सरकार को एक तरीके से वो ये कह देते हैं कि अगर ये सरकार जल से जल राम मंदिर का निर्मान नहीं करवाती है तो फिर ये सरकार गि पूड़ेवे संगटनों के लोग हैं फिर इस तरह की सभाएं और इस तरह की बाते क्यूं राम मंदी निर्मान के लिए एक ठोस कदम क्यूं ने मैंने ये पहले भी आप से कहा कि ये राम जन्मुमी का जो आंदोलन है जो केस है ये सुप्रीम कोट में लंबित है एक विशे इस लोकतांतरिक विवस्ता के अंदर जिस विशे के लिए लड़ा है वो लोगों के विशे जाना चाहिए जन आंदोलन लोक्तांतिक तरिके से, सब्वेधानिक तरिके से खड़ा हो आप लोग प्राइग कर लिजे कि सुप्रीम कोट का इंतिजार करेंगे, उसके फैसले का इंतिजार करेंगे या इस तरह की सभाओं को बुलाकर सरकार की तरफ से कोई फैसला उठाने या कदम उठाने के लिए सरकार को मजबूर करते हैं आप ये मानके चलें कि सुप्रीम कोड ने भी कई बार जन आंदोरोनों को देखते वे अपने गतिविदियों को अपने निरने को सुप्रीम कोड को भी बताने के अवशिकता है न कि जन आंदोलन जन भावना ही क्या है आस्था क्या है श्रद्धा क्या है तो पिर ये धंगई इसको देना चाहते है पिर और इस तरह की सभाओं का फिर क्या मकसद है और सवाल अगर उठ रहे हैं तो उसका जवाब भी देना पड़ेगा